है है अभी आपका ओसीरी टीट्मेंट के बारे में अभी आपके साथ में बात्चीत करने वाला हूं महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं आज में बताने माला हूं कि अपसेश्व कंपल्सी डिसाउडर का ट्रीट्मेंट के हैं होता गया है कि पेशेंट्स तैयारी होते नहीं है कि उनको कुछ बिमारी है और उसके लिए साइकेट्रिस का इलाश करना ची कभी-कभ तो रिलेट्यूज्व्ट भी तैयर नहीं होते उनको लगता है कि यह ज्यादा विचार करता है ज्यादा सोचता है ज्यादा सोचना कम करो बहुत ज्यादा तू सोचता है कि उनको चुप इठाते है कि और इसले फिर 8-10 साल लग जाता है एवरेज में डॉक्टर के पास में पहुशने के लिए तो यह बीमारी है सबसे पहले लोगों ने मानना चाहिए और उसके लिए अनेक अलग-अलग जो ट्रीटमेंट है उसमें सबसे पहले दवाईं दवाईं का जो फरक है मतले मेडिसीन का जो फायदा है वो 4-6 हपते में फायदा दिखाई देता है और अच्छा फायदा दीखने के लिए 8-16 हपते लग जाते हैं इसमें जो हम दवाईं का इस्तेमाल करते हैं वो सबसे पहले SS आ रहा है सिलेक्टिव सेरेटोनिन रियप्टेक इनिविटर जिसमें फ्लॉक्सेटिन से लेके सरेट्रालिन है, एसिट्रलोप्राम है यह दवाईया है जो 20 मिलिगराम से लेके 80 मिलिगराम तक दी जाती है और इसमें 50 से 70 प्रतिशत फायदा लोगों को होता है दूसी जो तो यह है, वो है क्लूमी प्रेमिन क्लूमी प्रेमिन जो है, उसका दोस जिरे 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 बढ़ाना पड़ता है क्योंकि उसके साइड इफेक्ट है और 2-3 हफते में इसका पूरा जो लेवल है, वो अचिव करना चाहिए और वो हो सकता है दोसो पचीश से लेके 300 मिलिग्राम पर डे के हिसाफ से इसमें गैस्टिक कैसिडिटी भी होती है दवाई से, कभी-कभी पेट में भी ठीक नहीं रहता मतलब मुह सूख जाता है इसके अलावा जो दवाई का इस्तेमाल ट्राइल दिया है उसमें वैलप्रोएड है, लीथियम है, कार्बमेज़ेपीन है वेनला फैक्सिन है, रेस्पेरिडाउन है ऐसे अलग रभाई यहां मतलब ट्राइक की हुई यह दूसरा रोल जो आता है वह है बिएविर थेरेपी का वरत्रनूक उप्चार इसमें सबसे पॉपिलर जो है वह एक्सपोजर औहर्ड रस्पॉंस प्रिवेंशन इसमें क्या होता है जो चीज का ऑप्सेशन या कंपल्शन है वो चीज उसको कराने के लिए बोले जाता है वक्ति को मैं उसको ऐसा लटता है कि हाथ गंदे है तो उसके हाथ लिटरली गंदी की जाते है और हाथ गंदे करके फिर उसको होई अवस्ता में रखा जाता है उसका एक्सपोजर किया जाता है और जो रेस्पॉंस देता है वह हाथ दोने का उसको प्रिवेंशन किया जाता है तो यह क् घर में प्रैक्टिस करने के लिए बोले जाता है पिर भीयर थेरपी में है डीसेंसिटाइजेशन है थाट स्टॉपिंग फ्लडिंग है तो यह अलग-अलग जो उसके मेथर से अलग-अलग तो वह अलग-अलग मेथर ऐसे भीयर थेरपी के ट्राइ किया जाते है इसके अलवा इंपलोजन थेरपी भी है एवर्शन कंडिशनिंग भी है तैसे ब्हुति काफी सारे ट्रीट्मेंट दे मोडिलिटीज वह उसको दी जाती है उसमें से जो फाइदेगार है तो कंटिनू करने के लिए बोलते हैं तो नेक्स्ट स साको थेरिपी साको थेरपी का एक प्रकार यह किया जाता है उसके उपर दिया जाता है जोह इतना खुल सरे resistant है कि कोई फाइदा है नहीं हो रहा है तो उसमें हम electroconvulsive therapy मतलब शौक treatment का भी इस्तेमाल करते हैं बहुत जादा है पेशेंट वही वही काम कर रहा है तो वह घर के वातावरेंट से उसको बाहर निकाल के hospital में admit करते हैं ताकि hospital के वातावर में बातार बदल होने के बाद में क्या होता है कि वो उसको exposure जो होता है बार-बार-बार-बार वो टल जाता है hospital में अच्छा हो जाता है जिसमें हम कोई patient को hospital में admit करते हैं कुछ करके फायदा निवरा कुछ भी सब हार्टिक गया और बहुत जादा सीवियर हो गया है तो psychosurgery मतलब brain की surgery की जाती है जिसमें cotted nucleus या singulus मतलब singular tommy ऐसे surgery जो है वो की जाती है जिससे और opd में psychiatric outpatient में आने वाले जो patient है उसमें 8 से 10 टका है कि जिनको यह problem है तो यह problem जितने early अवस्ता में जितने जल्दी इसको हम पकड़ लेते हैं उसका इलाज करते हैं तो चांसे से कि अच्छा जल्दी हो जाएगा आपके आजू बाज में काफी सारे लोग होंगे उनको शेर करो वीडियो सब्सक्राइब करो उसके बाद में जो घंटी आती है उसके उपर क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो आपको सबसे पहले आ जाएंगे आप मेरे वीडियो को लाइक भी करो ताकि मुझे प्रेणा मिलती है अच्छे अच्छे वीडियो आप आपको आपके लिए बनाने के लिए जरुए वीडियो शेर कीजिए हमारा मिशन जो है कि सब के लिए मानसिक स्वास्तिय और विशनमुक्त भारत इसमें आपका भी योगदान हो जाएगा थैंक्यू वेरी मुच